नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो आज अपन बात करेंगे सीरीज नंबर 11 जो कि इंटरव्यूज़ की यहाँ पे रहने वाली है। मैं बात कर रहा हूँ सब इंस्पेक्टर भर्ती जो आरपीएससी के द्वारा हाल ही में यहाँ पे जो इंटरव्यूज़ करवाए उनमें मेंबर के द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चंस के आंसर अपन इस सीरीज में डिस्कस करेंगे। सभी क्वेश्चन एथेंटिक होंगे, मैं वहाँ पे कैंडिडेट से पूछे गए सभी क्वेश्चंस ये होंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ अपन चलते हैं और आप लोग इसको अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दीजिए, अपने आईक्यू पावर को देखिएगा। अगर आपके क्षेत्र में आतंकी हमला हो जाए और आपको अपनी ड्यूटी के दौरान 2 दिन यहाँ पे बिना सोए गुजारना पड़े तो आप क्या ऐसा अपनी ड्यूटी के दौरान कर पाएंगे? यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, जी हाँ सर मैं ऐसा बिल्कुल करूँगा क्योंकि मैं रात के अंदर सो लूँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दो मेंबर के द्वारा यहाँ पूछा जाता है कैंडिडेट से, आपकी वीकनेस क्या है, यानी कि आपकी कमजोरी क्या है। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा दिया गया आंसर, सर मेरी जो कमजोरी है, वीकनेस जो है सेंसिटिव, इम्पेशेंस और उसके बाद में मोर टॉकिंग करना, ये मेरी वीकनेसेस है। हो सकता है आपकी अलग हो, आप अपने लेवल पे इसका आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट, खालसा क्या होता है, कैंडिडेट से पूछा गया है क्वेश्चन। यहाँ पे मैं बता दूं, पहले के समय में जब किसी राज्य के राजा की मृत्यु हो जाती थी तो उसके समय उसका जो उत्तराधिकारी है वो वहाँ का राजा बनता था, लेकिन इस प्रथा को मुगलों के द्वारा समाप्त कर दिया गया था। मैं बात कर रहा हूँ महाराजा जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद में जो अजीत सिंह था उनका बनना था, लेकिन औरंगजेब के द्वारा उनको नहीं बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पे अभी आप कैसा फील कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये जो कैंडिडेट ने आंसर दिया, सर अभी मैं अच्छा पहले की बजाय फील कर रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो राजस्थान में ऐसा कोई भी राज्य नहीं है जहाँ पे धर्मोपली ना रही हो और कोई ऐसा नगर नहीं है जहाँ पे लियोनार्डो जैसा व्यक्ति पैदा नहीं हुआ। ये कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा गलत आंसर दिया गया था। मैं आपको बता दूं, कर्नल जेम्स टॉड की बुक्स में annals and antiquities of Rajasthan books में ये लिखा है। नेक्स्ट अगर बात करें तो भारत में सबसे पहले मुगल साम्राज्य की स्थापना किस युद्ध के दौरान यहाँ पे भारत में हुई थी? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है वो कुछ इस प्रकार से है, पानीपत का युद्ध जो 1526 में लड़ा गया था। ये युद्ध की अगर बात करूँ तो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में ये युद्ध लड़ा गया था, जिसमें इब्राहिम लोदी की यहाँ पे हार हुई थी। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे आप अपने परिवार में पीछे से क्या लेती हैं, यहाँ पे महिला के द्वारा यहाँ पूछा जाता है महिला कैंडिडेट से कि आप अपने परिवार के पीछे से क्या लेती हैं। तो यहाँ पे जो लेडी है वो काफ़ी सेंसिटिव हो गई थी, तो यहाँ पे साड़ी का पल्लू जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो हाल ही में राजस्थान में चल रहे राजनीतिक गतिविधियों में उलट पुलट का मुख्य कारण आपके हिसाब से क्या हो सकता है? करंट का क्वेश्चन है, आप लोग रोजाना न्यूज़पेपर पढ़े होंगे, इंटरव्यूज चल रहे हैं तो उसके दौरान, तो इसका आंसर आपको मैं बता दूं, तो इसका मुख्य कारण जो ये है कि मुख्यमंत्री जी और उप मुख्यमंत्री जी जो हैं, यानी माननीय अशोक गहलोत जी और पायलट साहब जो हैं, वो पायलट साहब अदर पार्टी में यानी बीजेपी में जाने की बात यहाँ पे कह रहे हैं, तो ये मुद्दे को लेके यहाँ पे इससे संबंधित है। नेक्स्ट अगर बात करें क्वेश्चंस की, तो आपके हिसाब से एक शिक्षक का दायित्व क्या होना चाहिए बच्चों के रेस्पेक्ट में। ये कैंडिडेट जो थे प्राइवेट सेक्टर में एजुकेशन डिपार्टमेंट में पढ़ाते हैं, तो यहाँ पे इनके द्वारा कहा गया था सर शौक और सुविधा को ना देखते हुए गरीब बच्चों को उनके ज्ञान के द्वारा सक्षम बनाना चाहिए और उसके बाद में उनके भविष्य को भी यहाँ पे निखारना चाहिए, एक अच्छा गाइड उनको करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल आप कहाँ से आए हो, यानी फ़िलहाल अभी आप कहाँ से आए हो, तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे दिया जाता है, तो यहाँ पे उनके द्वारा कहा गया है सर अभी फ़िलहाल मैं बाहर से आया हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आप अपनी पहली पोस्टिंग कहाँ लेना चाहेंगे, यानी जो मेंबर ने क्वेश्चन किया है कैंडिडेट से कि आपकी पहली पोस्टिंग कहाँ होनी चाहिए आपके हिसाब से। यहाँ पे कैंडिडेट ने जो आंसर दिया सर मेरी वरीयता के अनुसार, यानी मेरी जो मार्क्स हैं, मेरे जो परसेंटेज हैं, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कमेटी के द्वारा जो निर्धारित जगह होगी, क्षेत्र होगा, उसी में मैं रहना पसंद करूँगा। नेक्स्ट न्यूज़ की अगर बात करें तो आपने अपनी ग्रेजुएशन रेगुलर क्यों नहीं की, यानी कुछ एक कैंडिडेट था जिनका प्राइवेट यहाँ से ग्रेजुएशन हो रखा था, तो यहाँ उन्होंने प्राइवेट ग्रेजुएशन के बारे में यहाँ से क्वेश्चन पूछा है। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा पूछा जो आंसर दिया जाता है, सर मेरी परिस्थिति जो है उसके अनुकूल नहीं रही जिससे कि मैं रेगुलर कर सकूँ, मुझे अपने परिवार के लिए कमाना भी होता था और मेरी इच्छा के अनुसार मैंने प्राइवेट डिग्री करना ही उचित समझा आगे की पढ़ाई को निरंतर रखते हुए। नेक्स्ट अगर बात करें तो इसी पे क्रॉस क्वेश्चन यहाँ पे मेंबर के द्वारा कैंडिडेट से किया जाता है, ऐसी कौन सी परिस्थिति है जिसमें आपको ये डिसीजन लेना पड़ा। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा रियलिटी में कहा जाता है कि सर मेरे माता पिता काफ़ी गरीब हैं और वो सक्षम नहीं है कि वो कमा सकें, और मेरे परिवार में हम तीन भाई हैं जिनका गुजारा करने के लिए मुझे ही कमाना यहाँ पे पड़ता है, क्योंकि मैं ही कमाने सक्षम हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो आप लोगों को मेन स्क्रीन पे आ चुका है, आप लोग देख लीजिएगा। महाराणा प्रताप पर हाल ही में चल रहे विवाद को लेके आप किस प्रकार से जानते हैं, यानी हाल ही में जो महाराणा प्रताप का जो इशू चल रहा है करंट में, उससे रिगार्डिंग में क्वेश्चन पूछा गया है। तो मैं बता दूं आपको, कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान में बुक्स में महाराणा प्रताप से संबंधित जो टॉपिक्स थे उनसे यहाँ पे छेड़छाड़ की गई और उनके इतिहास में यहाँ पे तोड़ मरोड़ कर ये बताया गया, जो दीक्षा ऐप्स के द्वारा भी यहाँ पे काफ़ी न्यूज़ में रहा है। नेक्स्ट न्यूज़ की अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आप पुलिस में जाकर सबसे पहला सुधार किस विभाग में करना चाहेंगे, किस फील्ड में आप सुधार करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर मैं अपने क्षेत्र की कार्यप्रणाली को दुरुस्त करूंगा पहले, उसके बाद में वहाँ की जनता को अपने विश्वास में लूँगा और उस जनता को मैं विश्वास दिलाऊंगा कि उनके लिए कानून सभी के लिए समान है। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे मेंबर से जो मेंबर ने पूछा है कैंडिडेट से, आपके क्षेत्र में सुरक्षा के लिहाज से जुड़े सभी मुद्दों को आप किस प्रकार से क्रियान्वित करेंगे? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सबसे पहले तो मैं अपने क्षेत्र की सुरक्षा के लिए विश्वसनीय पुलिस कर्मियों को वहाँ पे तैनात करूँगा ताकि वो अच्छी से अपनी ड्यूटी को निभा पाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे मेंबर ने पूछा है, आप अपनी किस्मत को किस प्रकार से धन्यवाद देना चाहेंगे, यानी जो कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, सर मैं अपनी किस्मत को thank you कहना चाहूँगा कि मुझे इस स्टेज यानी कि साक्षात्कार परीक्षा के लिए पहुँचने के लिए यहाँ पे पहुँचाया गया, तो मैं उस अपनी किस्मत को सबसे पहले thank you देना चाहूँगा। नेक्स्ट इसी में क्वेश्चंस की अगर बात करें तो आप सुबह कितना दूध खा लेते हैं, यहाँ कैंडिडेट से पूछा जाता है मेंबर के द्वारा। यहाँ पे कैंडिडेट ने जो आंसर दिया वो देखिएगा। यहाँ पे सर कैंडिडेट बोलता है, सर मैं दूध को खाने की बजाय पीना पसंद करूंगा। काफ़ी सिचुएशनल क्वेश्चन है, कुछ लोग तो इस पर थोड़ा सा हेजिटेट भी हो जाएंगे। मैं आपको कहना चाहूँगा बिल्कुल नॉर्मल होके जाइएगा, कुछ भी इंटरव्यूज़ का आपको पता भी नहीं लगेगा, सिंपल इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। जितने मैंने इंटरव्यूज़ करवाए ऐसा कोई भी क्वेश्चन टफ नहीं था। हाल ही में संविधान से कौन से फंडामेंटल राइट्स को हटाया गया? नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, आप लोग इसको अटेम्प्ट कीजिएगा। तो संविधान से कौन से फंडामेंटल राइट्स को हटाया गया है, मैं आपको बता दूं। टोटल अपने पास में पहले 7 हुआ करते थे, अभी फिलहाल 6 यहाँ पे 6 राइट बचे हैं, जिसमें से राइट टू प्रॉपर्टी आर्टिकल 31 यहाँ से संविधान से हटा दिया गया है फंडामेंटल राइट से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? ये अगर बात करें तो ये जो इंडिपेंडेंस के बाद पूछ रहा है, तो मेरे हिसाब से हीरालाल जयकुशुनदास कानिया थे। तो हो सकता है कि ये मिस्टेक्स हो इस क्वेश्चंस में, आप लोग चेक कर लीजिएगा इसका आंसर। मेरे हिसाब से इसमें मुझे मिस्टेक लग रहा है, तो आप लोग अपने लेवल पे इसको चेक करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो बांगर प्रदेशों में कौन सी मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है? ये जो स्टूडेंट हैं ज्योग्राफी से बिलोंग करते हैं, ग्रेजुएशन का ज्योग्राफी में, तो यहाँ से ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछा गया है। प्राचीन जलोढ़ मिट्टी जो है यहाँ पे बांगर का एक सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है, जिसमें जलोढ़ मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है, जो प्राचीन टाइप की होती है, जो फसल योग्य यहाँ पे नहीं मानी जाती इस धरती को। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो एनकाउंटर किन परिस्थितियों में किया जाता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है, अभी हाल ही में एनकाउंटर का इशू चल भी रहा है मार्केट में, तो यहाँ पे एनकाउंटर किन परिस्थितियों में आप करना चाहेंगे? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा आंसर दिया जाता है, सर अपनी सुरक्षा के लिहाज से या फिर अपने शव की सुरक्षा के लिहाज से मैं एनकाउंटर करना चाहूँगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे हाल ही में एनकाउंटर से जुड़े जो हाल ही में सुर्खियों में चल रहे हैं विवाद, किस विषय का यहाँ पे बना हुआ, हाल ही में एनकाउंटर किससे रिलेटेड यहाँ पे इशू अभी उठ रहा है? तो ये कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, जो आप लोग सब जानते होंगे, न्यूज़पेपर में पढ़ते ही होंगे, यहाँ पे अपराधी विकास दुबे जो कानपुर के यहाँ पे रहने वाले थे, तो हाल ही में इनके अपराध के इतने मुद्दे थे कि उनको यहाँ पे एनकाउंटर किया गया। हालांकि उस एनकाउंटर पे विवाद भी यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा छेड़ दिया गया है, लेकिन ये अभी इश्यू है, इससे रिलेटेड यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट अगर बात करें क्वेश्चन की तो प्राचीन काल में पुलिस को किस नाम से यहाँ पे जाना जाता था, यानी किस नाम से इनको दूसरे नाम से जाना जाता था?
मैं आपको बता दूं प्राचीन काल में इसको पुलिस को दंडधारी पुलिस से जाना जाता था, यानी दंडधारी शब्द यानी कि दंड देने योग्य जो व्यक्ति होता है उसे पुलिस कहा जाता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो आप लोग मेन स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये साइंस का स्टूडेंट है। बायोगैस में मुख्य रूप से कौन सी गैस यहाँ पे पाई जाती है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, साइंस के बैकग्राउंड से आप लोग हैं तो यहाँ पे इनके द्वारा कहा जाता है सर मैथेन का जो परसेंटेज होता है वो और बाकी जो गैसेस इसमें होती हैं उसके कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा होता है, जो लगभग यहाँ पे 65% जो होता है बायोगैस में इसके कंटेंट पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे स्क्रीन पे आ चुका है, ऐसा विश्वविद्यालय कौन सा है जो राजस्थान में जिसके अधीन आसपास के नगर में सभी सीमाओं के बाहर कोई भी महाविद्यालय नहीं है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन दो बार यहाँ पे रिपीट हो चुका है। तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है आप लोग सब जानते होंगे, जोधपुर विश्वविद्यालय जो जोधपुर में स्थित है, ये ऐसी विश्वविद्यालय है जिसके आसपास कोई भी महाविद्यालय नहीं है। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो आप लोग देख रहे होंगे आपका क्षेत्र नगर निगम में क्यों नहीं आता, यानी मेंबर पूछता है कि आपका जो क्षेत्र आप जिस एरिया में रहते हो वो नगर निगम में क्यों नहीं आता। तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा बोला जाता है सर मेरे क्षेत्र जो है वो 10 लाख से आबादी कम है, हालांकि जो नगर निगम के लिए जो बेसिक रूल्स होता है वो 10 लाख से ऊपर आबादी होनी चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए, उसके बाद ही उसको नगर निगम नॉमिनेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो मुझे लगता है कि आपकी क्वालिफिकेशन के अनुसार ये नौकरी आपके लिए सूटेबल नहीं है। काफ़ी सिचुएशनल क्वेश्चन है, काफ़ी एंगर करने वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे मेंबर के द्वारा कहा जाता है सर सभी नौकरियां अपने स्थान पे अच्छी होती हैं, अगर हम अपनी लगन और अपनी कर्तव्यनिष्ठ और ईमानदारी से अगर वो ड्यूटी निभाएं प्रॉपर समय में तो सभी सर्विस जो है अपनी जगह अच्छी होती है। नेक्स्ट अगर बात करें तो क्या आप कभी पुलिस स्टेशन गए हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को ये अप्लाई हो सकता है। इसका आंसर अगर कैंडिडेट के द्वारा दिया जाता है तो कुछ इस प्रकार से है कि जो कैंडिडेट कहते हैं जी हाँ सर मैं बिल्कुल गया हूँ, मेरे पुलिस वेरिफिकेशन के दौरान मुझे पुलिस स्टेशन जाना पड़ा था। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे मेन स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपके आ चुका है, आप रोजाना किस खेल को ज़्यादा खेलते हैं? यानी खेल तो आप सभी खेलते हैं, आपकी हॉबीज़ तो सब कुछ ही है, लेकिन मेन हॉबीज़ आपकी क्या है, सबसे ज़्यादा कौन से खेल को आप प्ले करते हो? तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा कहा जाता है सर मैं सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑफली क्रिकेट को ही खेलना पसंद करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे हाल ही में चल रही राजनीतिक में दल बदल की प्रक्रिया, यानी दल बदल की जो प्रक्रिया अभी करंट से है वो चल रही है, इसका उल्लेख क्या संविधान में है? यहाँ पे कैंडिडेट से पूछा जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, मैं कहूँगा कि आप लोग इसको अपने लेवल पे ही दीजिएगा पॉज करके वीडियोस को। तो इसका अगर मैं बता दूं तो एक राजनीतिक दल से दूसरे राजनीतिक दल में जाना, जैसे पायलट साहब अभी बीजेपी में जाने की बात कह रहे थे, यहाँ विरोधी कानून के तहत यहाँ पे 52वें संविधान संशोधन 1952 में इसका उल्लेख किया गया है। और मैं आपको बता दूं इसे संविधान की 10वीं सूची में भी इसको जोड़ा गया है जो संविधान से संबंधित है, और इसके लिए डिस्क्वालीफाई भी मेंबर हो सकता है, ये भी इसमें दिया हुआ है रूल्स के।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो अकबर द्वारा कौन सा धर्म यहाँ पे चलाया गया था। हाल ही में जो करंट में आप लोग देख पा रहे होंगे अकबर से महाराणा प्रताप से इस संबंधित जो इशू है वहां से ये क्वेश्चन उठाया हुआ है। तो आप लोग जो भी करंट इश्यूज है एटलीस्ट आप राजस्थान पत्रिका या फिर दैनिक भास्कर के जो मेन फ्रंट न्यूज़पेपर का फ्रंट पेपर है उसको तो पढ़ के जाइएगा ही जाइएगा। दीन ए इलाही इनके द्वारा यहाँ पे धर्म चलाया गया था। नेक्स्ट अगर बात करें तो कक्षा 10वीं, कक्षा 12th, graduation, post graduation, hobby, idle persons और आपके पास में पार्ट टाइम करने का जो विषय आपका क्या रहता है, ये सभी क्वेश्चन आप लोग कंप्लीट वन बाय वन करके जाइएगा, सभी इंटरव्यूज में पूछे गए हैं। नेक्स्ट जो लेटेस्ट करंट जो मैं आपको बताना चाहता हूं इससे रिलेटेड, तो मैं आपको बता दूं जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं बेसिकली अगर अपन ने इस इतने इंटरव्यू सीरीज में 10 इंटरव्यू सीरीज को अपन कर चुके हैं, तो सबसे बेसिक जो मैंने यहाँ पे सीखा है आपको बताना कि करंट से जुड़े हुए काफ़ी मुद्दे यहाँ से पूछे गए हैं। आपके ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में जो करंट से विषय जो चल रहा है अभी उसके ऊपर लेटेस्ट जो खबर है उससे यहाँ क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपके बोलने का लहजा, आपका फैमिली बैकग्राउंड, आपके पापा का क्या काम करते हैं, आपके घर के प्रति आपका किस प्रकार कर्तव्य होना चाहिए, आप अपने समाज में किस प्रकार से किसी भी कार्य में सहयोग प्रदान करेंगे। उसके बाद में जो पूछे जाते हैं जो लेटेस्ट क्वेश्चन है, आपका आत्मविश्वास किस प्रकार से, यानी आपका कॉन्फिडेंस लेवल कितना है, इंटरव्यूज में जांचा जाता है। उसके बाद में आपका पुलिस में आने का इंटरेस्ट, मकसद क्या कारण है कि आप पुलिस में आना चाहते हैं, आपको आपके विचारों पर मनन, जिस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है उस टाइम में आप उन क्वेश्चंस को कैसे मनन कर पाते हैं, आपके डिसीजन पावर क्या है उस टाइम में, आप कितना कॉन्फिडेंस, कितना धीरज से आप आंसर का क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। ये सभी जो टॉपिक्स हैं ये लेटेस्ट टॉपिक हैं, आपको सभी को ये चीज़ करनी चाहिए और आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि हर इंटरव्यूज में अगर बात करें तो 2 मिनट के लिए आपसे यही पूछा जा रहा है आपकी बेसिक क्वालिफिकेशंस के बारे में। उसके बाद में ग्रेजुएशन विषय में इंटरेस्ट किस प्रकार से आपका है, ग्रेजुएशन में विषय चुनाव का मुख्य कारण क्या था, पोस्ट ग्रेजुएशन में विषय का परिवर्तन का कारण क्या था जो आपने चेंज किया होगा, किसी लोगों ने क्या चेंज भी किया था। यहाँ पे आपका बोर्ड के प्रति किस प्रकार से ईमानदारी का भाव यहाँ पे रखेंगे उनके सामने, बोर्ड परिसर में आपकी किस प्रकार से प्रतिक्रिया हो, क्योंकि सभी सीसीटीवी में आप लोग कैद होंगे, वे ऑफ टॉकिंग आप किस प्रकार से टॉक करेंगे। उसके बाद इंटरव्यूज में कौन सी भाषा का यूज़ करेंगे, मैं आपसे कहना चाहूँगा हिंदी भाषा का, सरल भाषा का यूज़ कीजिएगा। तो ये अपने पास ये थी सीरीज नंबर 11 जिसको अपन ने इंटरव्यूज़ के सभी पूछे गए क्वेश्चन से यहाँ पे फिनिश किया। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियोस काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें बिल्कुल भी। और आपको किसी प्रकार का किसी क्वेश्चंस के आंसर में अगर मिस्टेक लग रहा है, अगर किसी कन्फ्यूजन लग रहा है, तो आप लोग दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे सजेस्ट कर सकते हैं और आप अपना आंसर भी यहाँ पे दे सकते हैं। और मैं कहना चाहूँगा इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखने के लिए आप लोग प्लीज़ लाइक और कमेंट जरूर करें, क्योंकि ये सीरीज़ तभी कंटिन्यू हो पाएगा जब आप मुझे सजेस्ट करेंगे। Thank you, धन्यवाद।